एसजीएसटी विभाग ने शहर के सभी एमएसओ के साथ बैठक की। बैठक के दौरान ग्रेड वन कमिश्नर राकेश कुमार श्रीवास्तव ने बैठक में मौजूद सभी एमएसओ को सरकार की योजनाओं के बारे में जानकारी दी। इसके अलावा उनके पास जो भी ऑपरेटर काम कर रहे हैं, उनको जीएसटी में पंजीयन कराने की बात कही।
एसजीएसटी विभाग के अधिकारी शासन से मिले आदेश के बाद से व्यापारियों के पंजीयन के लिए जुट गए हैं। शुक्रवार को एसजीएसटी विभाग में ग्रेड वन कमिश्नर राकेश कुमार श्रीवास्तव ने शहर के सभी एमएसओ के साथ बैठक की। बैठक में उन्हें बताया गया कि जीएसटी में जो भी व्यापारी रजिस्ट्रेशन कराएगा, उसको केंद्र और राज्य सरकार दोनों की तरफ़ से कई तरह के बीमा का लाभ मिलेगा।
देखिए, जो माननीय मुख्यमंत्री जी ने जो हमें पंजीयन अभियान का एक हम लोगों को लक्ष्य दिया गया है और उसके साथ साथ जो प्रदेश सरकार और केंद्र सरकार द्वारा जो सामाजिक सुरक्षा योजनाएँ चलाई जा रही हैं, उनका प्रचार प्रसार भी करना हम लोगों का लक्ष्य है। तो ऐसे सभी लोगों को हम लोगों को रजिस्टर्ड कराना है। इस तहत आज हम लोगों ने सारे जो केबल ऑपरेटर हैं, उनको कंट्रोल करने वाले सारे लोगों को बुलाया गया था कि जो भी 10, 12, 15 हमारे पास ऐसे लोग हैं जिसमें डेन टीवी है, सी न्यूज़ है और भी जो केबल ऑपरेटर हैं, उन सारे लोगों को बुलाया गया कि ताकि उनके साथ ऐसे लोग जो उनके साथ जुड़े हुए हैं, जो लोगों को केबल की सुविधाएँ देते हैं, उन सभी को पंजीकृत कराना हमारा लक्ष्य है। जो भी ऐसे केबल ऑपरेटर जो 200-300 भी लोगों को अगर सेवाएँ दे रहे हैं, तो हमारे जीएसटी एक्ट के की धारा जो 24 सेवन के अंतर्गत कंपलसरी रजिस्ट्रेशन है कि ताकि जो किसी भी टैक्सुल पर्सन को अगर कोई सेवा देता है तो उनको रजिस्टर्ड होना ज़रूरी है।
कमिश्नर का कहना है कि केंद्र सरकार की ओर से ढाई लाख आय के व्यापारियों को आयुष्मान योजना का लाभ दिया जा रहा है। साथ ही पेंशन योजना भी लागू हो गई है।
नहीं, गैप नहीं है, ये एक्चुअली इंटरप्रिटेशन की बात है। जब शुरू में जैसे जीएसटी लगा तो शुरू में केवल छोटे छोटे पम्फलेट वगैरह आए थे कि भाई 20 लाख रुपए तक की सीमा के लोगों को पंजीकृत नहीं कराया जाएगा। लेकिन जब एक्ट आया तो एक्ट में, एक्ट की ये जो धारा चौबीस सात है जिसका मैंने हवाला दिया है, उसमें साफ साफ लिखा गया है कि ऐसे पर्सन जो किसी भी टैक्सुल पर्सन को अगर अपनी सेवा दे रहे हैं या गुड्स सप्लाई कर रहे हैं या दोनों काम कर रहे हैं तो उनके लिए पंजीयन सीमा नहीं है, उनको कंपलसरी रजिस्ट्रेशन है। और सरकार ये चाहती है कि जब वो ऑलरेडी विभाग के साथ जुड़ेंगे तो उनको सरकार द्वारा चलाई गई सारी सेवाओं का, योजनाओं का उनको लाभ मिलेगा। इस तहत विधिक रूप में भी जरूरी है और सामाजिक रूप में भी जरूरी है कि उनको पंजीकृत कराया जाए।
बैठक में मौजूद सभी एमएसओ से उनके ऑपरेटरों के बारे में जानकारी देने के लिए कहा गया। साथ ही उनको जीएसटी में रजिस्ट्रेशन कराने की बात कही गई। सभी एमएसओ का कहना है कि वो विभाग का पूरा साथ देंगे, लेकिन सरकार द्वारा दिए जा रहे लाभ के बारे में उन्हें इससे पहले पता नहीं था। सभी ने स्कीम की तारीफ़ की।
आज मीटिंग बुलाई थी इन्होंने कि सभी ऑपरेटरों को रजिस्ट्रेशन कराना अनिवार्य है, चाहे वो दस लाख के दायरे में हो या चालीस लाख के दायरे में हो, चाहे वो एक कनेक्शन चलाता हो चाहे हज़ार कनेक्शन चलाता हो, सबका रजिस्ट्रेशन अनिवार्य है, जो कि अभी तक लोगों को जानकारी नहीं है।
अनिवार्य क्यों कर दिया
बोले ऊपर शासनादेश है कि जो भी सर्विसेज दे रहा है उसको रजिस्ट्रेशन कराना अनिवार्य है।
क्या लाभ मिलेगा उससे? कोई लाभ
उससे वो कह रहे हैं कुछ बीमा वगैरह मिलेगा सरकारी योजनाओं में, कुछ और भी कुछ लाभ हैं वो सब मिलेंगे उसको।
पहले जानकारी थी आप लोगों को?
नहीं, पहले जानकारी नहीं थी हमको।
जीएसटी को लेकर के मीटिंग थी कमिश्नर साहब के यहाँ। अब तक क्या नाम है ऑपरेटर बहुत सारे ऑपरेटर जीएसटी में रजिस्टर्ड नहीं है। तो इस इसके रिगार्डिंग मीटिंग बुलाई गई थी कि जीएसटी का रजिस्ट्रेशन कराएँ और जो लोग जीएसटी का रजिस्ट्रेशन करा रहे हैं तो प्रधानमंत्री योजना के अंतर्गत उनको बीमा का लाभ है, दुर्घटना लाभ है उसके बारे में बताने के लिए बुलाया गया था।
मेडिकल लाभ भी है?
जी जी, आयुष्मान योजना का लाभ भी है, ढाई लाख रुपए तक का क्लेम है।
पेंशन?
हाँ, और पेंशन के पेंशन का लाभ भी है।
इससे पहले जानकारी थी आपको?
वो जी, इससे पहले हमें जानकारी नहीं थी।
योजना कैसी लग रही है?
योजना अच्छी है, जो लोग छोटे व्यापारी हैं उनके लिए बहुत बढ़िया है। दोनों तरीके के इंश्योरेंस के लाभ मिलेंगे और हर व्यक्ति को इसका लाभ लेना चाहिए।
क्या कहेंगे व्यापारियों से?
व्यापारियों को हम लोग जागरूक करेंगे, उनको बताएंगे कि उनके परिवार के लिए, उनके लिए ये दोनों ही योजनाएं बहुत अच्छी हैं।
एसजीएसटी विभाग में जिन लोगों ने रजिस्ट्रेशन कराया है उनको 10 लाख रुपए का दुर्घटना बीमा यूपी सरकार देगी, जबकि केंद्र सरकार द्वारा 18 साल से लेकर 40 वर्ष तक के व्यापारियों को पेंशन का लाभ भी दिया जाएगा। इसमें व्यापारियों को 50 से 100 रुपए अलग-अलग कैटेगरी में जमा कराना होगा। एसजीएसटी विभाग ने एमएसओ को लेटर भेजकर ऑपरेटर्स की लिस्ट की मांग की है। sea news के लिए विनोद जूनियर की रिपोर्ट।